तो आप सब कैसे हैं उमीद को आप सब अच्छे होंगे मैं ठीक हूं तो मेरी पूजा कंप्लीट हो गई है और अभी मैं जा रही हूं प्रिक्फरस्ट करने रिक्फरस्ट में मेरे चैनी के सब्जी बनाई थे तो वह है तो उसी में थोड़ से प्याहच कचा मिर्च चाट में प्रिक्फरस्ट दालकर चाट के जैसे खा लोंगी और उसके बाद फिर वीडियो को स्टाट करेंगी तो चलिए देखिए मैं कैसे चाट बना कर खा रही हूं मेरा देखिए ऐलोग को भी खाने का मन क्या अभी रोक कि बना रहे हूं लेकिन लगों का मैं मेर्चे नहीं मिला हूंगे ध्यू जालगक अगर अँग्र पर उग कनत्र पर श्रमीов करें लिए डुंप तो पुद्रशेल, आने जा रही हूं चीकन, बेटिक है। परेजिए हम भी कोति हो आखिने बारे करिए। इसमेन ओखी रिच्तिे डूरे आज दANे कुंगे चीकन और फिर चीकन की पधाई लेकिन लेकिनתחले पर ऑंचीक के लिए गईना. तो चलिए हम अभी रेस्पी पर स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले मैं गैस पर कड़ा चड़ा चुकी हूँ और उसमें मैंने रिफाइन तल एड़ किया अगर आप चाहें तो सर्षो का तयल भी एड़ कर सकते लेकिन हम लोग रिफाइन खाते हो तो मैं रिफाइन एड़ कर करेंगे जब तक तक नहीं ब्राउन प्राइब में न आ जा है जो जो इसे प्याच पूरा फ्राइब हो चुका है कलर पूरा चेंज हो गया है तो अ अभी मैं इस में मासाला डालूँगी मासाला में मैंने अध्रक लेशन प्याच गोटा जीरा गोटा जीरा पीनोक प्वचारों को मिला के व्रेंडिंग कर लिया था और हल्दी मीर्च और गरम मसला तुम्हें अच्छे से अच्छे से फ्राइब करेंगे गर्मी से हाला खराब और यह बेसरम लोगों को देखो तो पुलर में बढ़ते हैं यह थोड़ा सा हावा कर दो विचारी को इसको देखा हुआ है खेर कोई बात नहीं यह देखिए मेरा मसाला भी नहीं हुआ है और थोड़ा सा होगा तो जब मसाला फूरी तरह से ट्राय हो जागा तो इसमें थोड़ा से ट्राय हो गया है अभी मेरी मसाले जो है वह थोड़ा से ट्राय हो गया है अभी में इसमें चिकन मासला एट करके जादा ने इसे आप 2 मिन प्लेम में ही पकाऊंगी ने तो वो चल जाएगा मैं जैसे चिकन बनाती हूँ आज सब के साथ भी वैसे ही शेर की हूँ तो आज सिवानी घर में है इसलिए मेरी वीडियो बनाने में हेल्प कर दिये थेंक्यू सो मजश सिवानी ने तो एक हांच से डूडियो बना और एक हांच से सबजी बना बहुत थी प्रबलम होती है यह मैंने नमक भी अलग से रख लिया है यह देखिए मेरा मसाला चिकन में पूरा मिल चुका है अभी मैं इसे अच्छे से कोवर करके लोपले में ही पकाऊंगी के तो आज की गर्मी कैसी है बहुत दिंजर सब्सक्राइब करें बाहर में दूब दिखाज़े बाहर में दूब को जैसे दिखी है अज कितना टेंपरेचर होगा आपको तो देख के लग रहा पुरा थड़ा अंदर देखते हैं क्या हाल है चलो अभी थोड़ा सा मेरा सब्सक्राइब को चेक कर लेते हैं कि इतना तुर्यों के बीजिश में मैंने चलाया तो वो वीडियो में बनाई नहीं क्योंकि हो ज्यादा ही लंबा हो जाता आपको नमक मिठ थड़ा चक लेए देशी चिकन जो होता है वो ज्यादा टेम लगता है और बोईलर ज्यादा टेम नहीं लगता है जल्दी पक जाता है मेरा बेटा बोल रहा है तु अंदर चे बनारी से अच्छा बाहर बनाती इतना दूप है तरह सब्जी पुरा पक जाता है बता रहे नमक मिर्च क्या हो और क्या लगेगा इसका नहीं बहुत एक्टिन होता है कोई इस बताने के लिए इसके टाइम लगता है तब जाके वो बताएगा बता तो बाबु बला और दस मिट लगेगा तो मैंने थोड़ा सा पानी मिला के दस मिट के लिए बॉयल किया था तो यह सब्जी मेरा फूरा पक चुका है और मैं इतने ही ग्रेवी रेखूंगी क्योंकि हम लोग का फेमली तो बहुत बड़ा है ड्रै करने से हो गए इसलिए तो मैं यह ग्यास को भी बंद कर जी हूँ मेरा चिकन हो तयार है तो अभी मैं सब के लिए खाना निकाल दी हूँ दोना बाबो मेरे हस्बेंड सब के लिए और करें मैं सबसे दास्ट में खाऊंगी एप जला जी如此 छह तक में भी बंड है यह यह ट्रे मेरा छोटा लबाभू खायेगा यूंकि वह सुरू से जब भी चिकन बनता है तो ट्रे में भूलेगा क्योंकि मुझे पाटी तो बोलता है मुझे भूजी बात में खाना है तो यह ट्रेय उसे का ही है अब बाद में खाऊंगी और अभी हो रही है थोड़ी सी बारिश ज्याता जो नहीं हो रही है हल्की फुल्पी नहीं है मैं उमीद करती हूँ आप सबको वीडियो अच्छा लगा होगा तो मेरे जो सब्सक्राइब रथे चीकेन की रेसिपी के लिए तो उन्हें भी मेरी वीडियो समझ में आ गया होगा अब वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक पर में शेयर और चैनल को सब्सक्राइब क अबूटाष करता की मेरी अच्ली बूटे जोए उसाफ में सना करे तो अफिर में आ गलाग में तब तक दिले और रे